hello friends, कैसे आप सब? तो फ्रेंड्स, आज की रेसिपी बहुत ही स्वीट सी रेसिपी है, बच्चों को बड़ों को सबको पसंद आने वाली है और इस रेसिपी ने तो बिल्कुल ही मिठाई को भी फेल कर दिया है। तो फ्रेंड्स, आप जल्दी से बस दो मिनट की रेसिपी है, स्टार्ट कर लीजिए आप भी साथ साथ। तो अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन दबा दीजिए। तो चलिए फ्रेंड्स, आज की रेसिपी देखते हैं हम कैसे बनाएंगे। तो फ्रेंड्स, मैंने सबसे पहले एक कप लिया है दूध। दूध होना चाहिए फ्रेंड्स मलाई वाला, आप मलाई वाला दूध ही लीजिए। और आधी चम्मच डाल दी है मैंने इलायची पाउडर। इलायची पाउडर से डाल के हमारा जो इसका जो दूध का जो फ्लेवर है, टेस्ट है, बहुत ही पसंद आने वाला है और बहुत ही ज़बरदस्त आएगा। तो इसमें मैंने एक बड़ी चम्मच डाल दी है, बस यही वाली जो मैंने डाली है, आप इतना ही मीठा लीजिए। इसमें मैंने एक चम्मच डाल दी है बड़ी चीनी की। तो बस इसको गाढ़ा होने तक आप इसको चला लीजिए। जब ये गाढ़ा हो जाए और इसको फिर अलग बर्तन में निकाल दीजिए। तो फ्रेंड्स, ये गाढ़ा हो गया। तो देखिए, मैंने यही कप लिया था और ये इतना बचा है। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं अब। तो मैंने लिया है फ्रेंड्स सबसे पहले चार बन। तो मैंने इसको काट लिया है, इसके दो पार्ट्स कर देने हैं हमने। तो अभी हम इसके अंदर डालेंगे वही दूध जो हमने अभी बनाया है, इलायची वाला। और ये रबड़ी वाला जो टेस्ट है इलायची के दूध वाला, ये बहुत ही ज़बरदस्त आने वाला है। फ्रेंड्स, आप इलायची पाउडर ज़रूर डाल लीजिए क्योंकि उसका जो टेस्ट है वो बहुत ही ज़बरदस्त आने वाला है। क्योंकि इलायची जो होता है हमारा फ्लेवर के लिए बहुत बढ़िया होती है। तो प्लीज़ आप वो डाल लीजिएगा, अगर नहीं है तो कोई बात नहीं। तो बस इसको कर लीजिए ऐसे बंद। तो बस मैंने ही चारों बंद को ऐसे करके तैयार कर लिया है। तो देखिए हमारे चारों बंद रेडी हो चुके हैं। तो बस अब हमने डाल दिया है आधी चम्मच देसी घी। कढ़ाई में मैंने पहले से ही देसी घी डाल दिया था आधी चम्मच। तो हमने ये बस अभी यही बन है, इनको हमने डीप फ्राई करना है फ्रेंड्स। तो आप इसको बस डीप फ्राई कर लीजिए हल्का हल्का, आपने ज़्यादा इसको जलाना नहीं, भूनना नहीं। बस इसमें जो हमारा जो दूध बचा है बाकी का, हमने वही दूध इसके आपने ऊपर डालना है। तो बस आपने भी वैसे ही प्रोसेस करना है जैसे मैंने किया है फ्रेंड्स। बस आप थोड़ा थोड़ा करके ये जो इलायची वाला दूध है बस वही डालना है आपने इसके ऊपर।
ताकि ये क्रिस्पी और मलाई जैसा थिक जैसी फॉर्म में आ जाए और बहुत ही इसका जो टेस्ट है ना, बहुत ही ज़बरदस्त आने वाला है फ्रेंड्स। तो बस ऐसे ही बना के रखिए। तो बाकी के मैंने तीनों एक साथ बाद में डाल दिया क्योंकि मैंने डीप फ्राई इनको ऑलरेडी करके रखा था। बस अब मैंने अब इनको दूध डाल के इसको अच्छे से फिर से फ्राई कर देना है। तो देखिए फ्रेंड्स, आपके सामने मैंने दूध डाल दिया है अभी। तो आप भी बस ऐसे ही थोड़ा थोड़ा करके ये देखिए फ्रेंड्स, दूध डाल लीजिए। तो बहुत ही सॉफ्ट और मुंह में घुल जाने वाली रेसिपी है फ्रेंड्स। ये बहुत ही स्वीट और बहुत ही टेस्टी रेसिपी बनने वाली है और झटपट से दो मिनट में ये रेसिपी तैयार हो जाएगी और बंद तो आपको आसानी से बाज़ार से अवेलेबल मिल जाएंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, मेरे चारों बंद हो गए हैं रेडी। तो इस पर मैंने लगा दी है चांदी की वर्क और इस चांदी की वर्क मैंने इसलिए लगाई है क्योंकि इसने वाकई में मिठाई का पूरा जो रिकॉर्ड है वो ख़त्म कर दिया, क्योंकि ये वाकई में बहुत ज़बरदस्त मिठाई बनी है फ्रेंड्स। स्वीट बोलो या मिठाई बोलो, इसने बिल्कुल ही मिठाई से भी ज़्यादा बहुत ही अच्छा टेस्ट दिया है। तो फ्रेंड्स, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, okay, take care.